जाना। मेरे बच्चे को चोट लग गई है। जहाज़ में जाना है, जहाज़ में जाना है।
क्या? <laughs>
कहाँ जहाज़ में? कहाँ जहाज़ में जाना है?
कहाँ जाना है?
<laughs> जहाज़ में कहाँ जाना है? हैं? कहीं नहीं जाना है, चल चल के जाना है।
कहीं भी नहीं। जस्ट
आपने भी जाना है साथ। दौ दौड़ दौड़ के जाना है, दौड़ दौड़ के जाना है, पैदल जाना है, गधा गाड़ी में जाना है, ट्रेन में।
ओनो क्या ओनो
Oh no.
क्या
तो मुंह से तो बोलो।
क्या बोलना चाह रही है? नो नो
इशारे बताओ, अरे इसके इशारे पकड़ो,
Oh no. Oh no.
कौन कौन
Oh no.
कौन
इसके इशारे पकड़ो, इशारे में बात करा दो।
ऐसे इशारे करके कुछ बताओ भाई।
Oh no.
क्या नो?
Oh no, oh no, oh no. है ना कार्ड वाले oh no.
एक जा मुंह से बोलो, मुंह से बोलो क्या चाहिए।
नहीं करो उसको तक। अलीजा हट जाओ, उसको वैसे ही चोट लगी हुई है।
ओ भाई देखो बड़ी।
चोट कैसे लगी थी?
स्लिप हुआ तो
दिखाओ, होंठ दिखा, मुंह खोलो। ओ अल्लाह मेरा बच्चा आई करो। ये ऊपर दिखाओ, ऊपर जो लगी है, दिखाओ दिखाओ दिखाओ। ये देखो, ओ मेरा बच्चा, क्या कर रहे थे आप?
मैं खेल रहा अरे मैं अब स्लिप हो गया।
आप बोल कैसे रहे हो? आपको बोला नहीं जा रहा। अच्छा अभी कहाँ जा रहे हो?
हाँ,
आइंदा भागोगे नहीं ना? सारे बच्चों को बोलो भागते नहीं हैं, आराम से बैठते हैं, मामा बाबा की बात सुनते हैं।
भागते नहीं है, आराम से बैठते, बाबा की बात सुनते।
इधर देखो, बात सुनते हैं।
हाँ हाँ
हम्म पक्का। चलो भाग चलो, आराम से आराम से जाओ। शूज़ पहने, जल्दी से शूज़ पहने।
हाँ
आज हम कहाँ जा रहे हैं हमसी?
यस ये
ये तो मेरे शूज़ हैं। हमसी हमसी <laughs> अपने जूते पहनो। हमसे दो आपके जूते बाहर रखे हुए हैं स्टैंड पर।
कैसे जूते?
आराम से शूट ही करो। अच्छा जी, हम लोग जा रहे हैं चेस वैल्यू, क्योंकि बच्चों के सर्दियों के कपड़े लेने हैं और जल्दी जल्दी से लेंगे। हमजू कहाँ आ गए हम लोग?
नहीं हाँ
चेस आ गए। चलो फिर तुम अपना ट्राउज़र देखो, मैं इसका देख लेती हूँ।
ये पकड़ लो।
अच्छा लग रहा है हमसे ये?
तो भाई चेस पे थी संडे, तो संडे के दिन था बहुत ज़्यादा रश, इतना रश था और लग रहा था कि सारी की अवाम नास जो है ना वो जो है वो शॉपिंग करने आ गई, जबकि कराची में अभी तक जो है ना दूर दूर तक सर्दी का जो है ना वो नामो निशान नहीं है, जबकि जबकि दिसंबर स्टार्ट हो गया। पिछले साल नवंबर दिसंबर में अच्छी खासी सर्दी थी, मगर इस साल जो आप यकीन करो कि बिल्कुल भी ठंड नहीं है कि नॉर्मली लॉन के कपड़े पहने हुए हम लोग, मगर उसके बावजूद भी सराती सराती वाली कह रही हूँ, कराची <laughs> कराची वालों को ऐसा लग रहा था जैसे दो दिन बाद जो है ना वो ठंड बरसने वाली है और इतनी कोई शदीद बर्फ़बारी होने वाली थी कि पूरा कराची जो है ना वो लग रहा था कि चेस में आया हुआ है और और शॉपिंग हो रही है।
ये तुम्हें आएगी?
तो यहाँ पर भी हमने जो है ना वो हमजा के साथ खूब फ़न किया, तो आप देखें भाई।
और नहीं आ सकते ऊपर।
I don't know. I don't know.
ये देखो
नहीं। I don't know, please.
इसके ऊपर चढ़ जाओ, बस उतर जाओ। और यहाँ पर हमजा को पूरे दो घंटे लग गए ये सोचते हैं कि उसको लेना क्या है, हर चीज़ उठाता उसके बाद कहता है ये भी नहीं चाहिए, फिर उठाता भी कहता है ये भी नहीं चाहिए, और इसमें हमें तकरीबन एक घंटा लग गया। और हमने फटाफट जो है ना वो उसको गाड़ी शाड़ी जो भी थी दिलाई, उसके बाबा भी आ गए, फिर मिलके जो है ना उन्होंने जब एक डांट पिलाई तो उसने फटाफट से चीज़ उठाई और उसके बाद जो है ना फिर हमने फटाफट घर जाने की तैयारी की। यहाँ मुझे अलीज़े के लिए कुछ लेना था क्योंकि खाली हाथ जाती तो अलीज़े ने तो जो है ना मुझे बख्शना नहीं था, तो मैंने यहाँ पर क्या किया उसके लिए एक पाउच ले लिया क्योंकि ऑलरेडी हर चीज़ है उनके पास, और एक पाउच लिया और हमज़ा ने अपनी कार ली और बस फिर हमने कोशिश की कि हम जल्दी जल्दी घर जाए क्योंकि मैंने खाना भी नहीं बनाया था, घर जाके मुझे खाना भी बनाना था। ऑपरेशन करना है और ऑपरेशन के लिए हमें जिन आलात की ज़रूरत होगी उनमें चाहिए हमें कैंची और भाई ये निकला भाई ये है भाई छुरी, ठीक है, मैंने हरी मिर्च काटी थी। तो ये दो आलात हैं जो हमें चाहिए। तो पूरी सालिम मुर्गी है जिसको हमने ले ली है। सबसे पहले हम इसको टर्न आउट करेंगे उल्टा, और जब इसको उल्टा बिठाएंगे पकड़ के तो हमने इसका ये जो हिस्सा है ना ये निकाल देना है। अगर आपके पास कैंची नहीं है तो फिर आपके पास यकीनन घर में इसको आपने ज़ाया नहीं करना है, इसको भी हमने यूज़ करना है, ठीक है। ये जो नेक की गर्दन की हड्डी है ना इसको भी हमें चाहिए होगा, तो इसको मैं संभाल के रख लूँगी एक और प्लेट में, ठीक है। इसको फेंकना नहीं है, इसको रखना है संभाल कर। ये भी रेसिपी में।
यहाँ पे हम मसाला तैयार करेंगे। हमें चाहिए कि दो अदद बड़े साइज़ के लीमू चाहिए होगा। आप अपने चिकन के हिसाब से ले सकते हैं। अगर आपकी चिकन, मेरी तकरीबन वन के जी की चिकन है, अगर आपकी बड़ी चिकन हो तो उसमें आप दो तीन चार लीमू भी डाल सकते हैं। तो मैंने दो लीमू जो है ना रस वाले थे बड़े भरे भरे से, तो उसको ले लिए, उसके बीज निकाल देंगे। और आपने उसके बाद क्या करना, छः सात दाने जो है ना हरी मिर्ची, बारीक वाली हरी मिर्ची, उनको पीसना है। अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है तकरीबन दो बड़े बड़े खाने के चम्मच। और ये जी ये डालेंगे हम फ्राई फ़िश मसाला। जी हाँ, इसके अंदर जाएगा फ्राई फ़िश मसाला। और ये मैंने छोटा पैकेट लिया है, अगर आपकी चिकन बड़ी तो आप पूरा फुल पैकेट ले सकते हैं बड़ा। तो ये पूरा एक पैकेट जाएगा इसके अंदर, जो छोटा वाला साशे होता है ना ये। अगर किसी के पास फ़िश मशा मशाशा फ़िश मसाला <laughs> नहीं है तो आप इसमें तंदूरी चिकन मसाला भी डाल सकते हैं। अगर वो भी नहीं है तो फिर घर में जो भी रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर, गरम मसाला, हल्दी पाउडर और आमचूर पाउडर, ये सारे मसाले जो होते हैं ना इनको डालना है। और उसके बाद इनको जो है ना पेस्ट बनाकर ये आपने लगा देना है, ठीक है जी। कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। अगर आपके पास ये मसाले नहीं अवेलेबल, मुझे पता है कुछ बहनें बाहर मुल्कों में रहती हैं तो उनको नहीं मिलता, तो जो भी मसाले आपके पास घर में ना उनको थोड़ा सा तेज़ डालेंगे। हरी मिर्ची डालने का भी मकसद ये है कि इसमें एक बहुत मज़े का फ्लेवर आता है, क्योंकि हम जो Kabali Pulao बना रहे हैं तो उसके लिए जो है ना वो चिकन को इस तरह से करना पड़ता है। अब हम इसको अप्लाई कर देंगे। अच्छा, इसमें नमक हमने एक्स्ट्रा डाला है क्योंकि मेरा हमेशा नमक जो है ना वो कम हो जाता है, तो हम इसके अंदर थोड़ा सा एक्स्ट्रा। अच्छा जी, मसाला लगा दिया। अब इसको हमने फ्रिज में रख देना है, तकरीबन मैक्सिमम छः घंटे रखना है, कम से कम तीन घंटे तो आपने ज़रूर लगना है, क्योंकि उसके बगैर जो है ना इसके अंदर स्वाद नहीं आएगा। तो स्वाद लाने के लिए इसको स्वाद करना पड़ेगा, यानी कि इसको फ्रिज में रखना पड़ेगा और इसको जो है वो कुछ देर के लिए छोड़ देंगे। और इसके बाद हम बना रहे हैं चावल। चावल बनाने हैं काबुली kabulipulao बनाने के लिए आपको सबसे कढ़ाई में डालना होगा जी तेल। तेल ले लेंगे तकरीबन तीन चार खाने के चम्मच। आप देख लो भाई कितना तेल डालते हो। मैं असल में यहाँ पर बहुत कम चावल बना रही हूँ क्योंकि मुझे सिर्फ दो से तीन लोगों का चावल बनाना है। तकरीबन मैंने यहाँ पे डेढ़ दो प्याली चावल लिए, तो आप अपने हिसाब से बना सकते हो, ठीक है। सबसे पहले हमने तेल डालना है, उसके अंदर जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालना है, उसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। मसालों में क्या डालेंगे, हम डाल रहे हैं छोटी काली काली मिर्चें जो होती हैं वो है, दो तीन हरी मिर्चें हैं और बादियान का फूल है, बड़ी वाली मोटी जो दार क्या कहते हैं उसको इलायची, मोटी वाली बड़ी इलायची वो भी इसके अंदर डालनी है, ठीक है। और दालचीनी मैं इसलिए नहीं डाली क्योंकि मैं यहाँ पर पुलाव का मसाला यूज़ कर रही हूँ, मेरे पास ऑलरेडी पुलाव का मसाला था, अगर नहीं होता तो मैं ये वाले सामान सारे डालती। फिर इसके बाद मैंने इसके अंदर ब्राउन प्याज डाली, तकरीबन ये एक बड़ी प्याज बनती है, मैं ब्राउन प्याज यूज़ करती हूँ। सॉरी यार, असल में देर बहुत हो गई थी, मैं मार्केट से आई तो बहुत देर हो गई थी और नौ बज गए थे, तो बच्चे भी भूख से थे, तो मैंने कहा इसलिए बस फटाफट मैंने ब्राउन प्याज डाली। अच्छा, मैं इसलिए अभी यहाँ पर थोड़ा सा जो है ना पानी डाल रही हूँ ताकि मसाला जो है वो जले ना। अब मैंने इसके अंदर मेहरान का जो है ना वो पुलाव मसाला डाल दिया है। आपके पास अगर पुलाव मसाला है तो आप वो डाल सकते हैं, नहीं है तो आप जिस तरह सिंपल पुलाव की चीज़ें डालते हैं वो भी डाल सकते हैं। अब जी जो चिकन रखी थी हमने हड्डियाँ वगैरह अलग करके वो डाल देंगे इसके अंदर और उसके बाद जो है मसाला डाल के इसको कुक करने के लिए रख देंगे। तकरीबन इतना कुक करेंगे कि जो हड्डियाँ वगैरह है ना ये अच्छी तरह से इसके अंदर जो है मज़ेदार सा टेस्ट दे दे। अगर आप ये हड्डियाँ वगैरह यूज़ नहीं करना चाहते तो आप नए जो कनौर के मिलते हैं ना वो भी डाल सकते हैं, चिकन पाउडर भी डाल सकते हैं ताकि जो चिकन है ना इसके अंदर फ्लेवर आ जाए पुलाव के अंदर। अब इसको हम कुक करने के लिए रख देंगे, ठीक है, थोड़ी देर के लिए। अब यहाँ पर चिकन मैं हाफ कर रही हूँ यार, क्योंकि हम लोग सिर्फ, मैंने बताया ना, हम सिर्फ दो से तीन फैमिली के मेम्बर्स हैं, बाकी सब जो हैं वो बेटी खाना खा कर आई थी तो मैंने इसको हाफ़ कर दिया, आप चाहें तो फुल भी बना सकते हो। तो मैं अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग इनको जो है वो तेल डाल के थोड़ी सी हल्की आंच पे फ्राई करने लग दूँगी मसाला लगी हुई चिकन को, और इसको यहाँ पे कुक होने के लिए छोड़ देंगे थोड़े से तेल के अंदर। और आप चाहें तो हस्ब ज़रूरत थोड़ा सा पानी डाल दें, मैंने पानी यूज़ किया था ताकि मसाला जले नहीं और चिकन जो है ना वो अच्छे से अंदर तक कुक हो जाए। यहाँ पर जो है ना वो पुलाव का जो मसाला तैयार हो गया है, पक गया है, चिकन पक गया, तो मैंने इसके अंदर जो है वो चावल जो है वो धो के छान के रखे थे। इसके साथ एक ख़ास किस्म की चटनी बनती है वो बना रहे हैं। इसके अंदर चाहिए होगी हमें प्याज हाफ़, टमाटर एक अदद, तीन से चार पाँच हरी मिर्चें, थोड़ा सा ज़ीरा, थोड़ी सी नमक, और ये चीज़ें डालने के बाद और लहसुन का एक जवा, ठीक है, एक जवा लहसुन ये डाल के आपने इसको ग्राइंड कर देना अच्छी तरह से। अच्छा, ये पीसने के बाद हमने इसके अंदर डालना है लेमन, एक अदद लेमन डालेंगे और थोड़ा सा जो है वो ये सोया सॉस डालेंगे तो इसका फ्लेवर बहुत मज़े का हो जाएगा। थोड़ा सा आप चाहें तो चिली सॉस भी डाल सकते हैं, मगर मैं नहीं डाल रही हूँ, मैंने क्योंकि सोया सॉस डाला है और नींबू डाला है। इतनी मज़े की चटनी बनती है ना, अगर आप नॉर्मल भी कभी पुलाव बनाते हैं ना तो उसके साथ भी आप इसको ट्राई करें, वाकई बड़ा मज़ा आता है। और यहाँ आप देख सकते हैं कि मेरे टमाटर सही नहीं पिसे इस वजह से क्योंकि मेरा ब्लेडर मशीन ख़राब हो चुका है, उसके जो ब्लेड है ना वो सही से पीस नहीं रहा है, इस वजह से आप ये देख सकते हैं, देख सकते हैं। तो मैंने इंशाल्लाह भी न्यू लेना है तो आपको ज़रूर दिखाऊंगी। अच्छा, जब तक चावल को दम आ रहा है तो यहाँ पर हमने थोड़े से गाजर जो है ना इनको कद्दूकश करना है। अच्छा, मुझसे गलती हुई, मैंने बारीक वाला कद्दूकश से कर लिया, जबकि इसको मोटे वाली कद्दूकश से करते हैं तो आपने जो है ना मोटी वाली थ्रेड्स जो कहते हैं ना, ये जो दाने इससे करने, ताकि आपकी जो गाजर है ना वो थोड़ी निखरी निखरी और खिली खिली रहे, ठीक है। यहाँ पर चावलों को जो है वो दम आ गया है, चिकन भी जो है वो तकरीबन ऑलमोस्ट पानी अपना भी छोड़ चुकी है और अलग से भी इसका पानी निकला। ये देखिए भाई, ये देखिए ज़बरदस्त किस्म की जो है वो चिकन तैयार हो गई है, बिल्कुल अच्छी अंदर तक कुक हो गई है। तो इसको मैंने जो है ना वो बंद कर देना क्योंकि और मसाला नहीं जलाना है मैंने इसका। जैसे ही पानी सूख जाए, ड्राई हो जाए, चिकन पे गोल्डन कलर आ जाए, अपने मस्ट बंद कर देना है। पुलाव भी यहाँ पर तैयार है। और अब मैंने क्या किया, एक फ्राई पैन के अंदर तेल लिया है, तकरीबन दो से तीन खाने के चम्मच, दो खाने के चम्मच समझ लें। और इसके अंदर मैंने डाल दी है गाजर जो कद्दूकश करके रखी थी, उसको डालेंगे और इसको करेंगे हम हल्का हल्का सा सौते। यहाँ पर मैंने ली है यार थोड़ी सी मुझे चाहिए थी तकरीबन दो से तीन खाने के चम्मच किशमिश चाहिए, मोटी वाली किशमिश और बारीक वाली किशमिश जो भी घर में मुयस्सर थी वो मैंने इसमें डाल दिया। तकरीबन एक दो खाने के चम्मच आप डाल दो। और तकरीबन इसके अंदर चीनी डाली मैंने वन टी वन छोटा खा छोटे टीस्पून जो है ना वो चीनी के डाले ताकि फ्लेवर आ जाए। इनको आपने फ्राई करना और बंद कर देना, तकरीबन तीन से चार मिनट फ्राई करना है। और यहाँ पर हमने जो है वो डिश में निकालनी है चावल, चावल निकालने हैं और उसके ऊपर आपने ये जो फ्राई करके रखी थी गाजर और क्या नाम है किशमिश, इनको डाल देना है इसके ऊपर, अच्छे से सैम्पल कर देना। देखो मेरे भी यहाँ पे बारीक बहुत टेस्टी बहुत मज़े की बनी थी। और इसके बाद आपने इसको सर्व करना अपनी फैमिली के साथ। अखबार अखबार Kabali Pulao आया, Kabali Pulao देखो ली Kabuli Pulao, वाह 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 जी वाह, क्या मज़ेदार Kabuli Pulao बना है, वाह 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 वाह, यम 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 यम। इसकी चटनी का है, देखो भाई देखो क्या मज़ेदार पुलाव आज मेहनत से बनाया है, यम यम जूसी जूसी सा टिक्का।
अच्छा यार ये जो ये है ना, ये इसको ज़रा सा वो, वो, वो करते हैं चूल्हे के ऊपर रख के, तो हमने ऐसे ही रख दिया भाई, इग्नोर मारो भाई इसको सजाने के लिए। वाह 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 वाह।
बाबा ये देखो,
हमजा देखो मामा ने कितना मज़े का खाना पकाया।
देखो क्या कर
हमजा तुमने खाना नहीं खाना है?
नहीं खाना, इधर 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 आगे ऐसे खाऊंगा।
दिखाओ कितना दर्द हो रहा है। आए मेरा बच्चा, आ मामा खिलाएगी अपने हाथ से।
नहीं खा रहा मैं, मैं नहीं खा रहा।
आ जाओ ना, आ जाओ खाना खाने।
अबे कैसे टूटेगा?
वाह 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 वाह,
ये ना भाई, वाह वाह, मेरे से नहीं टूट रहा है।
भगवानी है,
कैंची लेके आओ जाओ।
दूध चाहिए।
वाह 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 वाह। हमजा, अरे भाई अब इसको तोड़ना मुश्किल काम है ना, ये कैंची से टूटेगी रजा। आय हाय हाय, हाँ हाँ हाँ, वाह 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 वाह।
आओ यार।
जी तो बहुत ही मज़ेदार किस्म का Kabuli Pulao और उसके साथ चिकन बनाई और बहुत मज़े से खाई और आपको भी यकीनन बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपके मुंह में पानी आ रहा है तो मैं इसके लिए कुछ नहीं कर सकती थी, फ़ौरन से आपने ये रेसिपी ट्राई करनी है और बना के बताना है कि आपको कैसी लगी। मुझे आप जो है वो इंस्टाग्राम पर अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मुझे शेयर कर सकते हैं। मैं आपके नाम के साथ अपनी स्टोरी के साथ शेयर करूंगी कि भाई किस बहन ने, कौन सी बहन ने मेरी ये वाली रेसिपी जो है वो बनाई, तो उसको जो है ना वो मैं इंस्टाग्राम पर जो है वो ज़रूर उसकी रेसिपी की पिक्चर के साथ, उसके चैनल नेम के साथ, अगर उनका चैनल है, अगर चैनल नहीं है तो उनके अपने नेम के साथ मैं वहाँ पर स्टोरीज़ पर जो आपकी तस्वीरें वो शेयर करूँगी। और इंस्टाग्राम पर अगर आपने मुझे अभी तक फॉलो नहीं किया तो रेहाना रज़ा नाइन पर आप मुझे फ़ौरन से जाकर फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर मैं आपसे चिट चैट करती हूँ और आपसे और जो है वो वीडियो कॉल पे बात भी करती हूँ। ठीक है, ये आपको नहीं पता था ना जी, तो फिर कोई पता चल गया, तो फ़ौरन से ही काम करना है आपने, चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर अभी तक वीडियो देखने के बाद भी जो है ना वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो और वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना और बस अपना ख्याल रखना। बस यही था ज़िंदगी का कहानी। अल्लाह हाफिज़ नासिर, खुदा हाफिज़।